तो सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ jal chakra ka chitra. जी हाँ दोस्तों, तो देखिए जल चक्र समझने का एक आसान तरीका है। जी हाँ, आप सब जानते ही होंगे, आप सब जानते होंगे पेड़ पौधे, पेड़ पौधे आप जानते होंगे। तो पेड़ पौधे के जो जल हैं वो सूर्य के जब प्रकाश की किरणों पड़ता है ना तो वो ऊपर की ओर उड़ जाता है, जिसको हम वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। और वही समुद्र का जल जब सूर्य के प्रकाश को लगने पर अगर वो ऊपर चल जाता है तो वो कहलाता है वाष्पीकरण। जी हाँ दोस्तों, जब सूर्य की किरणें पड़ती है समुद्र में तो वो जल जो है ऊपर की ओर उठ जाता है, तो वो आपको कहलाता है वाष्पीकरण। अगर वही पेड़ पौधे के जल जो है ऊपर जाएंगे वह कहलाएगा वाष्पोत्सर्जन। वही वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन दोनों मिलकर के संघनन होते हैं और संघनन होकर वो बादल बनते हैं। और कुछ देर के बाद वो बादल जब, बादल में जब पानी के बूंदे जब भारी हो जाते हैं तो क्या होते हैं, वो नीचे की ओर गिरने लगते हैं। तो जब पानी नीचे की ओर गिरते हैं ना तो आपको वर्षा हो गया, तो वही होता है आपको वर्षा। और जल चक्र यानी कि जल को हम ये कह सकते हैं कि जल जो है ना एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना कहलाता है आपको जल चक्र, समझे। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जब सूर्य के प्रकाश लगा तो जब समुद्र में जो पानी था वो वाष्प बनकर आसमान में चला गया, तो वही फिर भूमि पर गिरेगा और सॉरी समुद्र में गिरेगा, तो मतलब कहीं भी गिरेगा तो वही फिर सूर्य की जब प्रकाश की किरणों पड़ेगी तो फिर से क्या हो चल जाएगा, वो वायुमंडल में चले जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की प्रक्रिया को बोलते हैं हम जल चक्र, समझे। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ। अगर नहीं समझ में आया होगा तो वीडियो के कमेंट में बताइएगा, मैं इसका सॉल्यूशन और इजी में बताऊंगा।